कि यार इसकी वजह से मेरे को लॉस हो गया, पैसा खर्च करने के लिए कर्जा लेने के लिए तैयार रहते हैं। तो आप भी अमीरी की ओर रास्ता कर सकते। एक कहानी तो आपने सुनी होगी। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchise showroom pan India. Hi friends, हम में से हर व्यक्ति बहुत अधिक अमीर बनना चाहता है, अपने हर सपने को पूरा करना चाहता है, लेकिन कई बार ऐसे कारण होते हैं जिसकी वजह से देखा गया है कि कुछ लोग अमीर बनना चाहते हैं लेकिन बन नहीं पाते। इतिहासकारों ने इतिहास के पन्नों को जब खंगाला तो देखा कि अमीर और अधिक अमीर होते जा रहे हैं और गरीब और अधिक गरीब होते जा रहे हैं। और जब इसके कारणों का अध्ययन किया ना तो बहुत सारे कारण उनके सामने आए, लेकिन कई बार उन्होंने ऐसा भी देखा कि कुछ अपवाद ऐसे भी मिले हैं जहां पर अमीर लोग गरीब हो गए हैं और गरीब लोग अमीर हो गए हैं। ऐसा कैसे संभव हो सकता है कि कोई गरीब व्यक्ति बहुत जल्दी अमीर हो गया या बहुत अमीर व्यक्ति गरीब हो गया? इसका मतलब कुछ तो ऐसे कारण होंगे, कुछ तो ऐसे अपवाद होंगे जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ है। तो इन सभी चीज़ों का अध्ययन करने से पहले उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को जब स्टडी किया तो पता चला कि इसके पीछे बहुत सारे महत्वपूर्ण कारण हैं और उनमें सबसे पहला कारण है mindset. एक कहानी तो आपने सुनी होगी कि जो घोड़ा होता है ना, घोड़ा बहुत चंचल होता है, बचपन से ही बहुत चंचल स्वभाव का होता है और जैसे जैसे वो धीरे धीरे बड़ा होता है ना, उस अपनी शक्ति का उसको ज्ञान होता है। एक घोड़े को काबू करना बहुत मुश्किल हो जाता है, इसीलिए बचपन से ही उसको कंट्रोल किया जाता है। उसके गले में रस्सी डाल के रखा जाता है और उसको किसी सॉलिड चीज़ से बांधा जाता है और रस्सी भी बड़ी हैवी होती है क्योंकि उसको तोड़ने का निरंतर प्रयास करता है और तोड़ने के प्रयास में वो लगातार ये बात समझता रहता है। उसके माइंड में एक ऐसा सॉफ्टवेयर डेवलप हो जाता है जहां एक चीज़ फीड हो जाती है कि मैं इस रस्सी को नहीं तोड़ सकता। और जैसे ही इस घोड़े के मन में mindset फीड हो जाता है ना, तो उसके बाद उसको किसी सामान्य रस्सी से कुर्सी के साथ भी बांध दिया जाए ना, तब भी वो कहीं मूव नहीं करता। क्यों? क्योंकि सब कुछ डिपेंड करता है mindset के ऊपर। जैसा mindset आपका डेवलप होगा ना, वैसी ही प्रोग्रेस आपकी होगी। अगर आप अमीर हैं तो हो सकता है भविष्य में आप और अधिक अमीर हों, और यदि mindset ठीक नहीं है तो अमीर व्यक्ति भी गरीब हो सकता है। ठीक उस तरह से अगर आप गरीब हैं तो कई बार ये संभावना है कि गरीब और अधिक हो जाएंगे, लेकिन अगर आपका mindset ठीक है तो आप भी अमीरी की ओर रास्ता कर सकते हैं। तो जब mindset के बारे में बात की गई तो पता चला कि ऐसे क्या माइंडसेट्स हैं जिसकी वजह से अमीर अमीर होता है और गरीब गरीब रह जाता है, या ये अपवाद बदल भी जाता है। तो उसमें सबसे पहली चीज़ है growth mindset and fix mindset. ये देखा गया जो rich mindset के लोग होते हैं ना, वो ग्रोथ mindset रखते हैं, वो हमेशा प्रोग्रेस के बारे में सोचते हैं, प्रोग्रेस की ओर ध्यान देते हैं और प्रोग्रेस से संबंधित चीज़ों को ही कैच करना शुरू करते हैं। और जो फिक्स mindset के लोग होते हैं या जो poor होते हैं, उनका जो mindset होता है ना वो बिल्कुल फिक्स होता है। अब ये कैसे पता लगे कि आपका mindset फिक्स है या ग्रोथ का mindset है? तो आप बहुत सारी चीज़ें नोट करें, एक नोट पैड पर इन सभी पॉइंट्स को लिखें और लिखने के बाद अपने आप को उनमें से मार्क्स दें। सबसे पहली बात, जो ग्रोथ mindset के लोग होते हैं, I can try by different strategy. वो ये कहते हैं कि यदि मैं एक चीज़ में फेल हो गया ना तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं उसकी अलग अलग स्ट्रेटेजी को ट्राई करता रहूँगा। और ध्यान रखिए, दुनिया में जब आप निरंतर अपनी स्ट्रेटेजी में परिवर्तन करते रहते हैं तो ऐसी स्ट्रेटेजी आपके साथ में ज़रूर लगती है, आपके हाथ में ज़रूर लगती है, जो आपको कामयाबी के टॉप शिखर तक पहुंचा सकती है। इसीलिए जो ग्रोथ mindset के लोग होते हैं वो निरंतर अपनी स्ट्रेटेजी में परिवर्तन करते रहते हैं, वो कभी हार नहीं मानते। जबकि फिक्स mindset के लोग क्या कहते हैं, आई कांट do this, मैं ये काम नहीं कर सकता। वो एक स्ट्रेटेजी को ट्राई करते हैं, फेल हो जाते हैं, और जैसे ही फेल होते हैं उसके बाद वो गिव अप कर देते हैं, क्योंकि उनका mindset फिक्स होता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात, वो अपने आप से पूछते हैं कि क्या ये मेरे काम का सबसे बेस्ट वे है या मैंने अपना बेस्ट आउटपुट दिया है। अगर बेस्ट आउटपुट नहीं है तो अपनी एफिशिएंसी को बढ़ाने पर प्रयास करते हैं। लेकिन जो फिक्स mindset के लोग होते हैं वो कहते हैं मैंने जो किया है ना ये सबसे सबसे बेस्ट है, मैं इससे ज़्यादा इसको अपडेट नहीं कर सकता, जिसकी वजह से उनका mindset फिक्स रहता है। Next important, this may take some time and effort. वो हमेशा ये मानते हैं कि ये बात कुछ समय या कुछ एफर्ट ज़रूर लेगी और लगातार जब मैं एफर्ट करता रहूँगा तो मुझे सफलता ज़रूर मिलेगी। And this is too hard. और जो फिक्स mindset के लोग हैं वो सोचते हैं ये तो बहुत मुश्किल है, ये करना मेरे लिए संभव नहीं है। ये बहुत बड़ा डिफरेंस होता है rich mindset and poor mindset के लोगों के बीच में। और अध्ययन किया गया तो बहुत सारी ऐसी हैबिट्स पता लगी जिसकी वजह से अमीर लोग अधिक अमीर होते जा रहे हैं और गरीब लोग अधिक गरीब होते जा रहे हैं। या इसका अपवाद भी हो सकता है, डिपेंड करता है आप अपनी हैबिट्स को कैसे डेवलप करते हैं। नंबर वन, इन्वेस्ट मनी। जो रिच mindset के लोग होते हैं वो हमेशा अपने पैसे का निवेश करते हैं और वो ऐसी जगह निवेश करते हैं जहां पैसा निरंतर प्रगति की ओर आगे बढ़े, मतलब बढ़ता चला जाए, उनका इन्वेस्टमेंट हमेशा बड़ा होता चला जाए। और ये क्या करते हैं, जो फिक्स mindset के लोग होते हैं या जो पुअर टेंडेंसी के लोग होते हैं, ये स्पेंड करते हैं मनी को। रिच mindset के लोग इन्वेस्ट करते हैं और ये स्पेंड करते हैं, खर्च करते हैं पैसे को। इनका मुख्य उद्देश्य होता है कहीं से भी पैसा आ जाए तो कैसे मैं उसको खर्च कर सकता हूँ। और कई बार देखा है इनके खर्चे की प्लानिंग पहले से ही बनी होती है और रिच mindset के लोगों की इन्वेस्टिंग की प्लानिंग बनी होती है कि इतना इतना पैसा आएगा तो मैं कैसे इन्वेस्ट करूँगा। फाइनेंशियल प्लानिंग, ये हमेशा अपने फाइनेंस को प्लान करके चलते हैं। इनको पता होता है, सपोज इनको ए इनकम आनी है, उस ए इनकम को कहाँ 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 कैसे कैसे इन्वेस्ट करना है, क्या खर्चा करना है, क्या ऑपरेटिंग कॉस्ट उनकी आनी है, सब कुछ इनको पता होता है। पूरी प्लानिंग के हिसाब से ही अपनी मनी का यूटिलाइजेशन करते हैं और ये बजट करते हैं हमेशा। ये पहले से ही बजट बना के रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल बीस हज़ार रुपये एक महीने में आने वाले हैं तो उनका पूरा फिक्स खर्चा, पूरा बजट पूरा पहले से ही तैयार होता है, है ना। डेट फॉर इन्वेस्टमेंट, अगर rich mindset के लोग डेट लेते हैं, मतलब कर्जा लेते भी है ना, तो उनका एक ही गोल होता है कि उस कर्जे को मैं कैसे इन्वेस्ट करूं कि मुझे मिलने वाला रिटर्न उसके पे करने वाले प्रिंसिपल और इंटरेस्ट से ज़्यादा हो, ताकि मेरी ग्रोथ हो। ध्यान से समझिएगा, वो पैसे को हमेशा इन्वेस्ट करने के लिए, चाहे बिजनेस में हो, चाहे शेयर मार्केट में हो, प्रॉपर्टी में हो, गोल्ड में हो, ज्वेलरी में हो, इस तरह से पैसे को इन्वेस्ट करते हैं। और कर्जा भी लेना पड़ जाए तो उस कर्जे का यूटिलाइजेशन भी ग्रोथ के लिए करते हैं, ना कि खर्चे के लिए। और ये क्या करते हैं, डेट फॉर स्पेंडिंग, खर्चा खर्चा करने के लिए कर्जा ले लेते हैं। इलेक्ट्रॉनिक गैजेट चाहिए, ईएमआई पर करा लिया, आ, कहीं घूमने का ट्रिप करना है तो वो भी ईएमआई पर भरते रहेंगे। मतलब वो अपने ऊपर पैसा खर्च करने के लिए कर्जा लेने के लिए तैयार रहते हैं। रिस्पॉन्सिबल होते हैं ये लोग बहुत ज़्यादा। इन्हें पता होता है कि अगर इनकी लाइफ में इनकी कोई मिस्टेक हुई है, फाइनेंशियल मिस्टेक हुई है, तो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। ये अपनी जिम्मेदारी खुद लेते हैं। जबकि जो पुअर mindset के लोग हैं वो ब्लेम अदर्स, वो दूसरों को ब्लेम करते रहते हैं कि यार इसकी वजह से मेरे को लॉस हो गया, इसकी वजह से मैं आगे नहीं बढ़ पाया, इकोनॉमी इस तरह की चल रही थी तो मैं आगे ग्रोथ नहीं कर पाया। बहुत सारे कारण दूसरे पर ब्लेमिंग हमेशा करते रहते हैं। नेक्स्ट जो हैबिट और स्टडी की गई वो थी सबसे पहली चीज़ लर्न एंड स्टडी। ये हमेशा अपने लर्निंग पर फोकस करते हैं। मतलब rich mindset के लोग हमेशा अपनी लर्निंग पर फोकस करते हैं, अपनी स्टडीज़ पर फोकस करते हैं। वो ज़्यादा से ज़्यादा नई चीज़ों का अध्ययन करना पसंद करते हैं और अध्ययन करने के बाद उसको अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट ज़रूर करते हैं। और ये अवॉइड लर्निंग, जो पुअर mindset के लोग होते हैं वो ये सोचते हैं कि जो मुझे आता है ना वो एनफ है, मुझे सब कुछ आता है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों को कुछ भी बताने लग जाओ ना तो ऐसा रिप्रेजेंट करते हैं जैसे उन्हें सब कुछ आता है। लेकिन जो पॉजिटिव mindset के लोग हैं, rich mindset के लोग हैं, वो हमेशा आपकी बात को ध्यान से सुनते हैं और ये देखते हैं मैं इसमें से क्या सीख सकता हूँ। Next, buy time and sell time और waste time. Buy time, rich mindset के लोग कहते हैं ना कि लाइफ में 24 घंटे का समय सबको फिक्स मिला है, इसमें से 8 से 12 घंटे का आपका वर्किंग आवर्स होते हैं। तो rich mindset के लोग क्या करते हैं, एम्प्लॉयज़ को हायर करते हैं और अपने आवर्स को बढ़ाते रहते हैं। आठ घंटे गुना में दस एम्प्लॉय गुना में बीस एम्प्लॉय गुना में तीस एम्प्लॉय, नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ को बढ़ाकर अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाते रहते हैं। मतलब अगर उनके पास दस एम्प्लॉय हैं तो आठ घंटे के हिसाब से अस्सी घंटे पर ट्वेंटी फोर आवर वो काम करते हैं। चौबीस घंटे में अस्सी घंटे काम होता है। क्यों? क्योंकि उनके लोग उनके लिए काम करते हैं। और ये क्या करते हैं, या तो टाइम को बाय नहीं करते या टाइम को वेस्ट करते हैं। हमेशा अपने समय को वेस्ट करते रहेंगे। किन चीज़ों में? सोशल मीडिया पर डिफरेंट डिफरेंट एंटरटेनमेंट की चीज़ें देख रहे हैं, गाने सुन रहे हैं, कॉमेडीज़ देख रहे हैं, या बहुत सारी ऐसी चीज़ें देख रहे हैं जो उनका टाइम वेस्ट आसानी से हो जाता है। Next, multiple income source. Rich mindset के लोग हमेशा एक्टिव और पैसिव दोनों तरह की इनकम पर काम करते हैं। मैं दोबारा बताता हूँ, एक्टिव and passive. Active income मतलब जिनके काम करने से ही उनको इनकम होती है, और पैसिव इनकम उनके पैसे उनके लिए काम करते हैं या उनके लोग उनके लिए काम करते हैं, उनकी प्रॉपर्टी उनके लिए काम करती है, उनका इन्वेस्टमेंट उनके लिए काम करता है। जबकि जो पुअर mindset के लोग होते हैं उनके अंदर एक खासियत क्या होती है, उनके पास सिंगल सोर्स ऑफ अर्निंग होती है। मतलब जब वो काम करेंगे तभी इनकम होगी, वो काम नहीं करेंगे तो इनकम भी नहीं होने वाली है। और कई बार ये देखा गया है बहुत प्रोफेशनल लोग भी अपना नेटवर्क डेवलप नहीं कर पाते हैं, उनके अंडर में लोग काम नहीं करते। जैसे प्रोफेशनल एडवोकेट है, प्रोफेशनल डॉक्टर है, इंजीनियर है, आर्किटेक्ट है, ये भी कई बार रिच mindset के नहीं होते। इनका भी क्या mindset होता है कि जब मैं काम करूंगा तो इनकम होगी। लेकिन उनमें से जो लोग रिच mindset रखते हैं वो अपनी टीम डेवलप करते हैं और अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले जाते हैं। नेक्स्ट, नेट वर्थ ड्रिवन। ये हमेशा अपनी कैलकुलेशन नेट वर्थ से करते हैं कि आज की डेट में नेटवर्थ का मतलब होता है आपकी टोटल एसेट्स माइनस लाइबिलिटी घटाने के बाद, देनदारियां घटाने के बाद आपकी नेट वैल्यू कितनी बनती है। और ये हमेशा इनकम ड्रिवन होते हैं क्योंकि इनको सिर्फ यही पता होता है कमाएंगे तो दुनिया में आगे सर्वाइव कर पाएंगे। ये हमेशा कमाने पर फोकस करते हैं, लेकिन उस कमाने की वजह से वो अपने उतने ही खर्चे मेंटेन कर लेते हैं जिसकी वजह से कभी भी एक्स्ट्रा सेविंग नहीं होती, कभी भी ग्रोथ के लिए कहीं इन्वेस्टमेंट नहीं होती, क्योंकि लर्निंग नहीं है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है आपको अपने माइंड में ऐसी हैबिट डेवलप करनी ताकि आप रिच mindset डेवलप कर सकें। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में आप किस स्तर पर हैं, फ़र्क इस बात से पड़ता है कैसी आपकी हैबिट्स हैं, और जैसी आपकी हैबिट्स होंगी वैसा आपका mindset डेवलप होगा। जैसा mindset डेवलप होगा वैसे ही लोग आपके सर्कल में होंगे, और जैसे लोग आपके सर्कल में होंगे वैसे ही आपकी ग्रोथ होगी। इसीलिए अपनी हैबिट्स को ज़रूर फोकस करें कि आपको रिच mindset की हॉबीज़ को, रिच mindset की हैबिट्स को फोकस करना है। इसके अलावा यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख सकते हैं। इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।